घर में अचानक अगर आपको शिपकिली दिख जाये तो लोग डर के इधर उधर भाग जाते हैं या फिर उसे भगा देते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं घर में इस जीव का दिखना सुभ माना जाता है या सुभ। दरसल घर में शिपकिली का दिखना धनलाव के संकेत देता है लेकिन अगर ये घर में पूजा घर में दिखाई दे दे तो धनलाव के संकेत देता है शिपकिली का दिखना सिर्फ धनलाव के संकेत की नहीं देता है बलकि परिवार के सदस्यों के बीच सामंजस्य बनाए रखने का भी काम करता है आईए जानते हैं इस वीडियो में शिपकिली का कहां दिखना सुब होता है और शिपकिली का कहां दिखना असुब होता है मानिता है कि अगर दिवाली की रात घर में छिपकली दिख जाए तो ये बहुत ही सुभ संकित होता है दरसल छिपकली को मा लक्ष्मी से जोडा गया है और ऐसा मानिता है कि दिवाली के दिन घर में छिपकली का आना या दिखना लक्ष्मी के आगमन को दरसाता है नए घर में अगर छिपकिली दिखता है तो ऐसा माना जाता है कि अगर किसी के नए घर में या घर में प्रवेश के समय छिपकिली दिखाई दे जाए तो ये किसी पुर्वज या पिता के आगमन को दरसाता है ऐसी मानेता है कि पुर्वज छिपकिली के रूप में प्रगट होकर आशिरवात देने आते हैं वहीं नए घर में प्रवेश करते समय मरी हुई छिपकिली या मिट्टी में दवी हुई दिखना असुब संकेत देता है सपने में छिपकिली का दिखना कहते हैं कि सपने में छिपकिली को लड़ते हुए देखना मतभेद दरसाता है वहीं सपने में छिपकिली को पकड़ने की कोशिस करना और छिपकिली का डर कर भागना एक अच्छा संकेत है इसका मतलब होता है कि आपको बहुत जल्द सुब्र समचार मिलने वाला है और धन की प्राप्ति होने वाली है छिपकिलियों को लड़ते हुए देखना घर में दो या दो से अधिक छिपकिलिया लड़ाई करते हुए दिखाई दे दे तो ये असुब्र संकेत होता है इससे घर में लोगों के बीज़ आसमंज़स से होने का पता लगता है और घर में लड़ाई जगड़े होते हैं छिपकिली का जमीन पर दिखना यह भी एक संकेट देता है घर में छिपकिली अगर जमीन पर चलती या फिर रेंगती हुई नजर आती है तो ये भुकम्प या तुफान जैसी प्राकिर्ति घटना आने का संकेट देते हैं तो ये छिपकिली जो है अपने सुब और असुब सभी संकेटों को उदर साता है